Okay we back family, so यहाँ पर ये दोनों ही legendary Pokemons means Xerneas and Yveltal, ये दोनों ही रेड्स में आ चुके हैं। और इनके पहले बहुत सारे यानी कि जब रिलीज नहीं हुए थे pokemon go के अंदर, तब हम बहुत सारे यहाँ पर आ, बात करते थे कि यहाँ पर कौन बेस्ट होगा। हम बहुत बार बोलते थे कि, कि यहाँ पर xerneas एक फेरी टाइप पोकेमॉन्स है, तो यहाँ पर बहुत हाई चांसेस होंगे कि ईजिली वो बीट कर देगा। एंड ऑल्सो मैंने भी बोली थी ये चीज़ यहाँ पर, क्योंकि yveltal वीक पड़ता है, बहुत ज़्यादा वीक पड़ता है यहाँ पर फेरी टाइप पोकेमॉन्स के सामने। सो, इस वजह से मैंने बोला था xerneas एंड yveltal के बीच में अगर बैटल होगी pokemon go में, सो यहाँ पर बहुत ज़्यादा चांसेस होंगे कि xerneas उस बैटल को विन कर जाए। लेकिन मैं अभी आपके साथ एक क्लिप शेयर करता हूँ, थोड़ी मैंने फास्ट कर दी उसको ताकि आप जल्दी देख लें, ध्यान से देखना उसमें होता क्या है। ओके, सो आपने देख ली यहाँ पर, आपने देखा होगा यहाँ पर कि yveltal ने इजीली बीट करा xerneas को। ऐसा क्यों हुआ pokemon go के अंदर? यहाँ पर तो आप ये भी बोलेंगे कि मॉर्निंग में जो मैंने आपके लिए वीडियो बनाई थी जहां पर मैंने बेस्ट मूव्स बताए थे yveltal के, यहाँ पर वीकनेस बताई थी उसकी, तो वहां पर मैंने सभी को बोला था कि yveltal की जो यहाँ पर वीकनेस है वो electric type Pokemons, fairy type Pokemons, ice type Pokemons and rock type Pokemons है। फिर यहाँ पर xerneas इतना भी वीक कैसे पड़ रहा है कि इजीली एक yveltal यहाँ पर इतने सारे xerneas को इजीली बीट कर पा रहा है। सो, सबसे पहले तो मैं आपको यही बोलना चाहूंगा, xerneas एक प्योर फेरी टाइप पोकेमॉन्स है, लेकिन वो फेरी टाइप पोकेमॉन सिर्फ दिखने के लिए है pokemon go के अंदर या फिर कहूँ तो बोलने के लिए, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिपेंड, बहुत क्या मेन डिपेंड यही आता है कि अटैक्स कैसे हैं पोकेमॉन के, क्योंकि आपके पास अगर कोई पोकेमॉन है, ओके, उसके आईवी अच्छी है, ठीक है, लेकिन उसके अटैक्स ही अगर बेस्ट नहीं होंगे, उसके अटैक ही सही नहीं होंगे, सो वो फिर वो कैसे फेरी टाइप पोकेमॉन। अब सो यहाँ पर मैं फास्ट मूव्स की बात करूँ xerneas के जो pokemon go के अंदर रिसेंट में अवेलेबल है, जो आप गेट कर सकते हैं, यानी कि अगर आप बैटल कर रहे हैं तब आपको ये ये मूव्स मिल सकते हैं, वो है फ्रेंड्स टैकल एंड सेकंड है फ्रेंड्स जेन हेडबट। अब ये दोनों ही है, ये दोनों यहाँ पर फ्रेंड्स फेरी टाइप मूव्स नहीं है। मैं बात करूं यहाँ पर चार्म अटैक की, वो एक क्विक मूव है फेरी टाइप पोकेमॉन्स का, वो होता तो थोड़ा बेटर हो सकता था। बात करूं यहाँ पर और भी कुछ अटैक्स की, सो यस xerneas पर हम ज़्यादा बात करने वाले नहीं है क्योंकि बहुत कुछ बातें हो चुकी हैं, बहुत सारी वीडियोस भी आपने शायद देख ली होंगी। सो यस उस पर फोकस नहीं करते हैं, बात मेन यही है कि xerneas के पास बेस्ट मूव्स नहीं है उसके इस वजह से Yveltal यहाँ पर इजीली बीट कर पा रहा है xerneas को। लेकिन अगर यहाँ पर बेस्ट मूव्स होते हैं xerneas के, तब भी ऐसा नहीं है कि यहाँ पर इजीली बीट हो जाएगा Yveltal. Yveltal ठीक है pokemon go के अंदर। एंड एक और बात आपने सुनी होगी, बहुत से लोगों ने बोला होगा यहाँ पर Yveltal यहाँ पर मास्टर लीग में बेस्ट है, मैंने भी बोला है ऐसा, लेकिन बात ध्यान रखना द बेस्ट नहीं है, ओनली बेस्ट है। एंड और अगर आपको यहाँ पर यूज करना है उसे मास्टर लीग में, सो मैं सो मास्टर लीग में मैं अगेन आपको रिकमेंड करूंगा कुछ अटैक्स की यहाँ पर आप कि यहाँ पर आप फास्ट मूव्स में स्नर्ल एंड गस्ट के साथ जा सकते हैं, एंड चार्ज मूव में आप डार्क पल्स ले सकते हैं एंड एंड हरिकेन ले सकते हैं। बाकी और मैं जैसे हाइपर बीम, हाइपर बीम की तो हम बात ही नहीं कर सकते हैं, उस पर तो सोचना ही बहुत बुरा होगा। फोकस ब्लास्ट ठीक है लेकिन फिर भी नहीं, साइकिक भी ठीक है लेकिन वो भी मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। डार्क पल्स चार्ज मूव्स में dark pulse and hurricane, and मैं बात करूँ यहाँ पर स्नर्ल की एंड गस्ट की, गस्ट की बात कर रहा हूँ ना कि शकर पंच। शकर पंच मुझे नहीं लगता थोड़ा बेटर होगा, स्नर्ल एंड गस्ट बेस्ट हैं। सो यस, ये ये चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं। इससे पहले वाली वीडियोस में तो वैसे और भी मैंने एक्सप्लेन करा था। सो बस यही एक रीज़न था जो मैंने आपके साथ शेयर करा है। एंड यहाँ पर वॉइस ओवर देना भी मुश्किल है क्योंकि जगह ढूंढना बहुत मुश्किल है यहाँ पर वॉइस ओवर देने, क्योंकि बारिश भी हो रही है, हवा भी बहुत तेज़ चल रही है। सो यहाँ पर बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा साउंड आ सकता है, लेकिन मैं ट्राई कर रहा हूँ कि मैं बेस्ट दे सकूँ। मैं एक कोने में बैठकर बहुत अच्छी जगह पर आपके लिए वॉइस ओवर दे रहा हूँ इस वीडियो का। सो आप जरूर बताना xerneas एंड Yveltal के बीच में आपने क्या सोचा था एंड आपको क्या देखने को मिला है। सो बस यही था, I hope आपको अच्छी लगी होगी वीडियो। अच्छी लगी हो वीडियो शेयर कर देना, नहीं लगी हो शेयर मत कर देना। अगर नहीं लगी हो अच्छी तो शेयर कर मत देना गाइस, अगर कर दिया ना तो देख लेना। ओके गाइस, मैं मिलता हूँ आपसे किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए we back family को we back की तरफ से बाय।